hello everyone, Laxya Rasoi में आपका swagat है। आज हम banaenge बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई। तो ये मैंने बहुत ही अच्छे से मिठाई बनाकर तैयार की है। बहुत ही अच्छी मिठाई बनाकर हमारी तैयार हुई है। आप भी रक्षाबंधन पर ये मिठाई ज़रूर बनाकर तैयार कीजिए, बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। वीडियो हमारा पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, आपको नहीं पता चलेगा ये मिठाई किस चीज़ की बनाकर मैंने तैयार की है। यदि हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हमारा हर नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं गैस की तरफ। ये मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, कढ़ाई को हम गरम कर लेते हैं। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है तो इसमें हम ऐड करेंगे घी। ये मैंने एक कप घी लिया है और घी को हम अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। घी हमारा मेल्ट हो गया है तो इसमें हम, ये मैंने दो कप सूजी लिया है, सूजी को ऐड कर लेते हैं। अब तो आपको पता चल ही गया होगा किसकी Barfi मैंने बनाकर तैयार की है। तो मैंने एक कप घी लिया है और दो कप सूजी लिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और घी के साथ हमें इसे पाँच मिनट तक अच्छे से पकाना है। तो यह आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गया है, सूजी हमारी पककर तैयार हो गई है। सूजी से घी अलग हो गया है तो सूजी हमारी पककर तैयार है। तो गैस को हम बंद कर लेते हैं और इसको हम निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन पे। अब हम गैस पे दूसरी कढ़ाई रखेंगे, इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। ये मैंने डेढ़ कप चीनी लिया है और इसमें हम आधा कप पानी ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मेल्ट होने तक पकाएंगे। चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो रही है, तब तक हम प्लेट तैयार कर लेते हैं Barfi जमाने के लिए। तो ये मैंने थाली लिया है, इसमें हम मैंने थोड़ा सा घी लगाया है और घी को हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप थाली, प्लेट, ट्रे कोई भी बर्तन में मिठाई जमा सकते हैं। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। तो आप देख सकते हैं चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है।
इसको ज़्यादा एक तार की चाशनी नहीं बनाना है, छिपछिपा चाशनी मैंने बनाकर तैयार किया है। अब हम इसमें सूजी ऐड करेंगे, जो मैंने घी के साथ अच्छे से भून कर रखा था, वो सूजी ले लिया है और इसमें ऐड किया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा मैं इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हम अच्छे से पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गया है। तो इसको हम चेक करेंगे पहले डो हमारा Barfi बनने के लिए तैयार है या नहीं। थोड़ा सा मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है और इसको हम एक मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। तो आप देख सकते हैं एक मिनट तक ठंडा हो गया है। तो इसका बॉल बन रहा है। तो Barfi जमने के लिए डो हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। तो गैस बंद कर लेते हैं और इसको हम थाली में निकाल लेंगे। Barfi को जमाने के लिए मैंने थाली में निकाल लिया है डो सारा और इसको हम अच्छे से टैप कर लेंगे। एक चम्मच की सहायता से इसको हम अच्छे से बराबर कर लेंगे। इस तरीके से मैंने अच्छे से बराबर कर लिया है। अब हम इसके ऊपर बादाम की कतरन ऐड करेंगे और थोड़ा सा पिस्ता भी ऐड कर लेते हैं और इसको हम एक चम्मच की सहायता से पिस्ता और बादाम को प्रेस करते हुए अंदर बैठा देंगे और इसको हम एक घंटा ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था और इसमें हम कट लगा कर तैयार कर लेंगे।
सॉरी, एक घंटा नहीं, पंद्रह मिनट तक के इसको हमें ठंडा किया है। ज़्यादा इसे ठंडा नहीं करना है, नहीं तो इसमें फिर कट नहीं लगेगा। और इसको हम एक घंटा के लिए अब इसको सेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं एक घंटे के बाद अब हम Barfi को निकाल लेते हैं। एक चाकू की सहायता से इस तरीके से हमें Barfi को निकालना है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से Barfi हमारी निकल कर तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी Barfi बनकर तैयार हुई है हमारी। तोड़ के भी दिखा लेंगे, बहुत ही इजीली टूट रही है। suji ki Barfi बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है। कोई नहीं कह सकता ये कि suji ki Barfi बनाकर मैंने तैयार की है। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है और साइड के टुकड़े को साइड कर लिया है। दूसरी वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।